What's up guys this is Daily Dose आज हम बात करने वाले हैं locanto के बारे में। हम यहाँ पे स्पेशली बात करेंगे कि locanto पे अगर किसी ने ऐड में आपकी इन्फॉर्मेशन डाली हुई है, आपसे रिलेटेड ऐड डाली हुई है, जैसे आपका नंबर डाला, आपकी फ़ोटो डाली हुई या कोई और इन्फॉर्मेशन आपसे रिलेटेड डाली हुई है तो आप क्या है कि आप उसको कैसे रिमूव कराएँ, वो सब हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। दोस्तों, क्या है कि locanto पे कोई भी ऐड डाल सकता है और उसमें किसी की भी, किसी का नंबर डाल सकता है और उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन डाल सकता है, फ़ोटो डाल सकता है। तो यहाँ पे ये काफ़ी लोग एक दूसरे को हरेस करने के लिए भी करते हैं। फॉर एग्जांपल कि, किसी दोस्त ने आपको हरेस करने के लिए आपकी इन्फॉर्मेशन डाल दी, आपका नंबर डाल दिया कि फ़ोन खरीदिए इतने रेट के ऊपर और ये बिल्कुल सस्ता फ़ोन है, तो बार बार आपको फ़ोन आ रहे हैं, हरेसमेंट हो रही है। और इवन यहाँ पे लड़कियों के साथ भी ज़्यादा होता है, जैसे पर्सनल डेटिंग वाली जगह पे लड़कियों की फ़ोटो उठा के फेसबुक से उनका नंबर डाल दिया जाता है और ये बार बार उनको फ़ोन आ रहे होते हैं, वो डिस्टर्ब हो रही होती है। तो ऐसे ना कुछ एक पर्सन है, पता नहीं उनको क्या मिलता है एक दूसरे को ऐसे वो करके तंग करके, तो ऐसे यहाँ पे आपको बार बार हरेसमेंट हो रही है, तो उससे कैसे बचा जाए और उससे इसकी क्या कहाँ पे कंप्लेंट की जाए, क्या क्या प्रोसेस है, वो सब हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पे क्या करना है कि आपने सिंपली उस ऐड का पता होना चाहिए जहाँ पे आपका नंबर डला हुआ है और उसको आपने locanto टीम के साथ शेयर करना होगा। वो फिर उसके बाद एक नेसेसरी जो एक्शन है वो लेंगे। ये मैंने जैसे ऐड डाली हुई सबसे सस्ता आईफोन प्रो मैक्स, ठीक है, अपना शहर में है, <laughs> मतलब ये एज ए फेक डाली हुई मैंने बस आपको ये वीडियो बनाने के लिए, ठीक है। तो ऐसे कोई ऐड डाल देता है अपना शहर, ठीक है, और कितने में, पंद्रह हज़ार रुपये में। अब उसके थोड़ा नीचे हम देखेंगे तो ये है कि I want to sell my iPhone at very cheap rate, अभी कॉल करो। अब जैसे कि मैंने यहाँ पे तो ये फेक नंबर डाला, अगर मैं किसी का नंबर डाल दूँ तो फिर क्या कि बार बार उस बंदे को फ़ोन आने स्टार्ट हो जाएंगे कि सर आपका आईफोन कितने में मिलेगा, कहाँ पर रहते हो, ये है फलाना ढिमकाना, बार बार हरेसमेंट हो रही है। तो इसके ऊपर मुझे लगता है कि locanto का एक एक्शन लेना चाहिए कि भाई विदाउट ओटीपी या फिर मतलब एक नंबर वेरीफाइड होना चाहिए, वही नंबर डाल सकते हो, उसके अलावा किसी का नंबर नहीं डलना चाहिए सही साइड में। तो वो हम चलो उनको लिखते हैं बाद में। अब ये जैसे कि यहाँ पे नंबर डाला हुआ मैंने किसी को, तो ऐसे यहाँ पे फ़ोन आने लग जाते हैं। अब हमने क्या करना है कि हमने सिंपली जो ऐड आईडी होती है ये, ये तो ये आपने कॉपी कर लेनी है यहाँ से। अब कॉपी कर ली। अब कॉपी करने के बाद सिंपली जो मैंने एक डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है उसके ऊपर आना, आपने क्लिक करते आप यहाँ पे पहुँच जाओगे। तो दोस्तों अब हमने उनसे कांटेक्ट करना है, तो ये मैंने कांटेक्ट वाले उस पे आ, पेज पे आ गया हूँ। मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया है, अदरवाइज़ आपको इधर होम के जो साइड में देखोगे तो यहाँ पे हेल्प एट एफ में भी आपको ये दिख जाएगा। अब सिंपली क्या करना है, सिंपली अब हमने यहाँ पे इसको चूज टॉपिक चूज करना है और उसके बाद आना हमने about ad on the site. अब हमने इस पर इसको क्लिक करना है।
इसको क्लिक करने के बाद आपने सबसे नीचे आना है कि my number is on ad on Locanto without my consent, what can I do, तो आपने ये सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पे आपको एक फॉर्म फिल करके देना है और उसके बाद ये आपसे कांटेक्ट करेंगे। इस फॉर्म में क्या है कि आपने बताना है कि मैं जो जो आपको प्रॉब्लम हो रही है वो आपने यहाँ पे लिखना है। और इसके साथ में ये कह रहे हैं कि अगर आपका जो नंबर है वो आपका ही नंबर है, उससे ये क्या है कि अगर आपके पास पोस्ट पेड या फिर आपके पास जो उसका बिल है वो आप यहाँ पे इनके साथ शेयर कर सकते हो, उसके फ़ोटो अपलोड कर सकते हो। और अगर अदरवाइज़ ये नहीं है तो वो बता देंगे आपको क्या है मेल में। सिंपली क्या करना है कि आपने यहाँ पे अपना नाम डालना है। तो यहाँ पे मैं बस ऐसे आपको बताने के लिए कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं ऐसे लिख रहा हूँ। दूसरा आपने यहाँ पे उसके बाद आना है ईमेल एड्रेस, तो यहाँ पे आपने बिल्कुल करेक्ट डालना क्योंकि इसके इसी के ज़रिए वो आपको कांटेक्ट करेंगे। अब अपने सब्जेक्ट चूज़ करना है कि आपके आपका नंबर यूज़ हो रहा है या फिर आपकी कोई फ़ोटो यूज़ की जा रही है, वो आपने यहाँ पे सब्जेक्ट चूज़ करना है। तो यहाँ पे मेरा है my number is on Locanto कन, ठीक है। अब यहाँ पे एड आईडी, एड आईडी इन्होंने मैंडेटरी नहीं की। अगर आपको नहीं पता, क्योंकि आपको बार बार फ़ोन आ रहे हैं और आपको नहीं पता कि आ, किसी ने नहीं बताया कि किस एड आईडी से उन्होंने आपका नंबर लिया है, तो क्या है कि आप उनको बोलोगे कि ये मेरा नंबर है और मुझे इस, इस पे फ़ोन आ रहा है, तो वो अपने इंटरनल सिस्टम में वो आपका नंबर डालेंगे, तो वो जिस ऐड के ऊपर वो नंबर दिया हुआ है, जिस एड आईडी पे, वो अपने आप वो सर्च कर लेंगे। ठीक है, तो अब आपने अगर जैसे मेरे पास तो है तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ, अगर नहीं है तो वो अपने आप सर्च करेंगे। अब इस सिलेक्ट फाइल में आपने क्या करना है, अगर आपके पास में जो बिल है वो यहाँ पे आपने अपलोड कर देना, नहीं है तो आप यहाँ पे रहने दो। अब यहाँ पे मैसेज, इसमें आपने पूरा लिखना जो आपको प्रॉब्लम हो रही है कि भाई मुझे ये फ़ोन आ रहे हैं, ऐसा हो रहा है, ये है वो है, फलाना ढिमकाना जो भी है। और उसके बाद जैसे माई नंबर, जो भी आपको प्रॉब्लम हो रही है वो आपने लिख देना है। उसके बाद आपने क्लिक करना है कि I am not a robot और यहाँ पे वेरीफाई कर देना है। उसके बाद सेंड मैसेज पे क्लिक कर देना। ठीक है, अब वो आपसे कांटेक्ट करेंगे, आपके ईमेल एड्रेस के ऊपर आपसे जो जो इन्फॉर्मेशन मांगेंगे वो आपने बतानी है और उसके बाद वहाँ पे आपका कंप्लेंट वो सोल्व करेंगे, उस ऐड को रिमूव करवाएंगे। दोस्तों मुझे इस मैं मेरे साथ तो कभी हुआ नहीं क्योंकि मैंने कभी इनसे कांटेक्ट किया नहीं है, बट ये है कि जैसे मैंने थोड़ा बहुत पढ़ा कहीं से, अगर वो जैसे कि आप आपने जो इन्फॉर्मेशन दी वो बिल्कुल करेक्ट है, वो नंबर आपसे ही मैच करता है, तो क्या है कि उस नंबर को ब्लैकलिस्ट कर देंगे, वो विदाउट आपके कंसेंट कभी नहीं डल, डल पाएगा, कोई भी कभी भी किसी ऐड में डालेगा तो नंबर वहाँ से इमीडिएटली रिमूव हो जाएगा ऑटोमेटिक सिस्टम से।
अब ये तो एक तरीका था, अब दूसरा तरीका वो हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। यहाँ पे है consumer consumer complaints dot in, ये एक फॉर्म है जहाँ पे आप किसी भी चीज़ से रिलेटेड आपकी प्रॉब्लम हो वो यहाँ पे आप कंप्लेंट कर सकते हो। यहाँ पे इन्होंने एक फॉर्म बनाया जहाँ पे कंपनियाँ कनेक्टेड हैं और कस्टमर कनेक्टेड हैं। तो कस्टमर को कोई भी प्रॉब्लम है, जैसे कि आपको अभी locanto पे प्रॉब्लम है तो आप यहाँ पे डालोगे तो जो locanto की टीम है वो यहाँ पे देखती है और वो आपसे कॉन्टेक्ट करती है। जैसे कि आपको कंप्लेंट करनी है तो सिंपली आपने क्या करना है, सबमिट ए कंप्लेंट पे क्लिक करना है। अपनी सारी चीज़ें देनी है आपको किस कंपनी के ऊपर प्रॉब्लम है, तो जैसे हम यहाँ पे लिख देंगे locanto. सब्जेक्ट क्या है कि माई नंबर इज़ ऑन, ठीक है, और आपने उसकी सारी डिटेल डालनी है कि ये मुझे प्रॉब्लम हो रही है, और अगर आप से उसकी अगर स्क्रीनशॉट है उस ऐड का तो वो भी आप यहाँ पे ऐड करके सबमिट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं ये फॉर्म फिल नहीं करने वाला। हम फिर से बैक आते हैं, जैसे कि हम यहाँ पे सर्च करके देख पाएंगे कि locanto के रिलेटेड कौन कौन सी प्रॉब्लम है लोगों को आती है, वो पता चल जाएगा। हम्म, ये प्रॉब्लम है, पता नहीं लोग क्यों किसी का नंबर डाल देते हैं। जैसे कि ये कह रहा है कि मुझे इनको फुल रिव्यू पढ़ते हैं हम जैसे। हम्म, ये है कि अनवांटेड कॉल आ रहे हैं, मैसेज आ रहे हैं कि I got your number from locanto. जैसे कोई भी locanto पे नंबर डाल देता है, किसी का भी डाल देता है, और इनको पता नहीं कि किसने इस नंबर को अपलोड किया और ये बार बार इनको फ़ोन आ रहे हैं। तो क्या है कि अब यहाँ पे डालोगे तो यहाँ पे जो locanto की टीम है वो बहुत ज़्यादा एक्टिव होती है और आपका वो सोल्व करने की कोशिश करते हैं। अब जैसे कि हमने जो फॉर्म फिल किया था वो इन्होंने भी वही बोला हुआ कि आप यहाँ पे इस पर कॉन्टैक्ट कीजिए इस लिंक के ज़रिए, या फिर आप इनको मेल भी भेज सकते हो protected at locanto dot com. जैसे हम इसको ओपन करेंगे ना तो ये हमें उसी पेज के ऊपर लेके जाएगा। ठीक है, तो आप ऐसे यहाँ पे कंप्लेंट कर सकते हो दोनों के, आप यहाँ पे भी कर सकते हो और वहाँ पे भी कर सकते हो। तो यहाँ पे इनका जो सेटिस्फेक्शन रेटिंग है वो 50% है, तो काफ़ी प्रॉब्लम को जल्दी सोल्व करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ऐसे करके आप कर सकते हो। अब मुझे लगता है कि जैसे कि locanto को यहाँ पे एक सिस्टम इंट्रोड्यूस करना चाहिए कि जो उसकी ऐड है उसके अंदर नंबर सिर्फ वेरीफाइड नंबर ही यहाँ पे एंटर, मतलब जैसे कि जब अकाउंट बनाते हैं उस टाइम पे जो नंबर हम वेरीफाई करते हैं वही नंबर वो ऐड होना चाहिए, किसी का नंबर ऐसे ऐड नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो वो उसको उन्होंने एक्शन लेना चाहिए इसके ऊपर। बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम है, जैसे यहाँ पे आप पढ़ोगे ना तो इतने सारे लोगों के नंबर यहाँ पे किए हैं, someone has posted my pick a number, मोबाइल नंबर, देखो मोबाइल नंबर, कितनी सारी ऐड है, मतलब एडों पे यहाँ पे किसी का नंबर यूज़ किया हो तो इसको कस्ट locanto को सीरियसली लेना चाहिए। ठीक है दोस्तों, आपका कोई सवाल हो, सुझाव हो, एक बार मुझे instagram पे कांटेक्ट कर सकते हो, नीचे लिख सकते हो। Thank you, bye bye.